नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30, 1 और 2 सितंबर तुलारासी के महारासी फल के बारे में बेटा तुम दर्द साकर बहुत जीली अब तुम्हारे अच्छे दिन आ गई हैं जिहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह तीन दिनों के अंदर से ही तुम्हारा पूरा जीवन अचानक से एक जटके में बदल जाएगा जिहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अगर व्यक्ति के जीवन काल में परिवर्तन होना होता है जब भगवान उनके जीवन काल में चमतकार करना सुरू करते हैं, तो दोस्तों उनके लिए एक छोटा सा माचिस की तिल्ली भी बिसाल बन जाता है, छोटा सा पत्थर भी उनके लिए पहाड बन जाता है, जिहां दोस्तों, और एसे ही कुछ मोके आपको आने वाले तीन दिनो से अंदर आपके जीवन काल में मिलने वाले हैं जो कि दोस्तों आपके लिए बहुती बड़ा किर्तिमन अस्थापीत करेगा एक परकार से कहें की आपका पूरा जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों जरसल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब आपका भक्ती का घड़ा भर चुका है भगवान मालक्षमी के आसिम आसिरवात से अब आप सभी के जीवन काल में बहुती बड़े चमतकार होने वाले हैं जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अब आपके जीवन काल में श्वा मालक्षमी बहुती अच्छे ग्रहों की इसती बनाने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों अब आपको लाप के नए नए मौके मिलेंगे और दोस्तों दिन के पहले ही दिन से आपके जीवन काल में वो शुब घटना होने वाले हैं जिनें दोस्तों आप कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे और यह घटना सुनकर आपके होस उड़ जाएंगे जी हां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आज साम से ही आपके घर के माहूल में पारवारी चीवर में आपके स्वास्ति बिज ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा महत्पुन होंगे क्योंकि दोस्तों पिछले समय में आपने देखे हैं कि जो दुख दर्द थे वो दुख दर्द आपको किसने दिये थे आखिर आपकी कौन सी उनमें गलती है यह बात आप खुद ही जानते हैं और दोस्तों यह समय ग्रहों की पूरी बिशलेशन और पंचांग की गर्ना कर बनाए गए हैं इनमें आप सभी महत्पुन जानकारी के बारे में जानेंगे कि यह तीन दिनों के अंदर जो ग्रहों की बदलती चाल होगी आपके जीवन काल में कौन-कौन से बड़े परिवर्तन करेंगे कौन- आपके लिए भागे साले होगे और किन छेत्रों में आपको कार करने से लाप की प्राप्ती होगी और मालक्षमी जी के आसिम आसिरवाद से आपके घर के माहूल में पारवारिक जीवन में आपके परतेक छेत्र में क्या-क्या सुधार होगे तो दोस्तों आन्तों तक देख साथ ही बिल आइकन को प्रेस करके All पर स्लेट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं मालक्षमी की एक बहुती अच्छे ज्यान से, एक बहुती अच्छे विचार से जो कि दोस्तों आपको इंदुन में एक इक्छा सकती जागरित होगी। और दोस्तों यहां ग्यान य जा सीख अगर आप याद रखेंगे तो दोस्तों आपको आने वाले जीवन में कोई भी कश्ट कोई भी परेशानी नहीं होंगे तो आज दोस्तों बात करते हैं कि दोस्तों भगवान स्री कृष्ण जी की एक भक्त अपने जीवन काल में बहुत ही उदास हो चुके थे बहुत ग्यान देते हैं कि उदास नहीं मैं तेरे साथ हूं सामने नहीं पर आस पास हूं पलकों को बंद कर और दिल से याद कर मैं कोई और नहीं तेरा विश्वास हूं और भगवान स्री कृष्ण जी ने उन्हें यह भी ग्यान दिया कि लोग क्या कहेंगे पहले दिन हसेंगे द जिन्दगी तुम्हारी है लोगों की नहीं जिहां दोस्तों यह बात सुनकर उसकी भक्त की सारी परिसानिया खत्म हो जाती है और मन उसका बहुती ज़्यादा हलका हो जाता है तो दोस्तों अगर आपको भगवान स्री कृष्ण जी का यह ज्यान यह बात अच्छी लगी और इनके लिए लिख दें जैस्री कृष्ण राधे राधी तो आई दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि यह तीन दिनों के शमे अबदी में मालक्षमी आपके जीवन काल में आपके पारवारी जीवन में परते एक छेतर में क्या-क्या खुश खबरियां करने वाली हैं क् उनिमान मुतावित कारियों में वेतित करने से आप परवलित में हैसुष करेंगे उधार दिया हुआ पैशा मिलने की उचीत संभावना है किसी निकट समंदे के साथ चरही कलित प्यमिया भी दूर होगी जदिक वैस्ता के कारण घर पर अधिक समय नहीं वेतित कर पाएंग पर अपने बहुत ही महत्यपून कारियों को निप्टाने से प्रिशनता और शुकून रहेगा यह समिन निवेश करना भविश में लाबदायक सावित होगा गर में किसी भी समंदी का आगवन भी होगा दिन सुखत वेतित होगा कुछ उल्जे हुए कारे वेश्तित होगे प आप बहतरिन तरीके से अपने कारे को अंजाम दे पाएंगे अगर आप प्रपटी की खरीद परोग समंदी कोई कार करने जा रहे हैं तो समय बहुत ही अनुकुल है नजदी की समंदियों के साथ चली गलत फ्यमिया भी दूर होगी आपका युनावत तरीके से कार करना के साथ कुछ समय व्यक्तित करना आपको शुकुन और खुसी परदान करेगा आज किसी परवासाली व्यक्ति से मुलकात होगी तथा आपको कोई नई जानकारियां भी मिलेगी विद्यारतियों को ध्यान अपनी पढ़ाई पर फोकस रहेगा इनके साथ साथ दोस्तों आपक आपको कोई गलतीक होने से बचाएगा आपके लिए बहुती अनुकुल शमी है इसका उचीत सद्वियुक करें सोसल मेडिया के जरी आपको व्यवसा समन्दी नई उपलवदिया हासिल हो सकती है किसी भी तरह की कानुन पचले में ना फसें खास तरुपर ट्रफिक नीमों क जरूर पालन करें किसी ने दिखी समन्दी के विवाई समंद में शमस्या आने से मन कुछ परेसान रहेगा वरतलाब करतेश में साब्धानी बरतें दोस्तों कारे चेतर में पवलिंग डेलिंग और मार्केटिंग समन्दी कारे में भी बहुती ध्यान दे या समय फायदे मन इसती बनी हुई है दोस्तों वैपसा में पिछले कुछ समय से चल ही समस्याओं का शमधान मिलेगा फिर अपने सीथ होकर अपने कारें पर ध्यान दे पाएंगे और तो किसी भी नए काम को शुरू करने से उससे पहले समन्दित उचित जानकारी हासिल करना बहुत ही जरूर है साथी साथ आपको अपनी मेहनत का उचित परना भी हासिल होंगे वह दोस्तों आपके लव लाइक के बारे में बात करें तो पत्ति पत्नी आफसे समान जज़ उचित बना कर रखें था एक दूसरी की भावनाओं को कदर करें प्रेम समंद में मधुर्टा बनी रहेगी सा पार्टनर की भावनाओं को ध्यान में रखें वह अपके स्वास्ते के बारे में देखा जाए तो अपने खान पानों और दिन्चारिया के परति लापारवाही ना बढ़ते थोड़ी सी साबदानी आपको स्वास्त रखेगी का स्वास्त ठीक रहेगा पर तो ग्यास और सीर को बताने वाले हैं दोस्तों या चार गुरुबार या फिर चार सुक्रवार के दिन कर लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन से कोई भी परिशानी नहीं होगी जहां दोस्तों दोस्तों इस दिन मालक्षमी के मंदिर में जाकर कमल का फूल, कोड़ी, संख, यादी अर्पित क मन्यता है कि मालक्षमी को माखाने खिर बता से यादी का भोग लगाने से मालक्षमी जल्द ही प्रशन होती है और भक्तों पर क्रिपा वर्साती है और पैसों की कमी कभी नहीं होगी शुक्रवार के दिन काली चीटियों को सक्कर या चीनी खिलाने से इसे भी आपको बहुत बॉक्स में जय मालक्ष में जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें धन्यवाद